और असत्य के लड़ाई का अंत हो गया मुझे तु लगता है कि ना केवल ये युद्ध जारी है बलकि इस युद्ध में एक नया मोड आने वाला है मुर्खों, नारी तुम्हारी दुर्बलता है और जो सुन्दरता पर मोहित होकर अपना लक्ष भूल जाते हैं में जीवन में कुछ नहीं कर सकते तुमने मेरे सारे किये कराए पर पानी भेर दिया अब तुम देवताओं का कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे वो अमर हो चुके हैं अमर ठेर जाएए कौन है आप लोग हम ब्रहों पुत्त संकादिक रिशी हैं मेरा नाम सत्थ है यह है सनंदन सनत और शोनक अपने आने का उद्देश्य बताईए अब गजितर पर आने का उद्देश्य है प्रबु के दर्शन की इच्छा के अत्रक्त और क्या हो सकता यह द्वारपालो आप अभी faithful उनस्ते था क्टें क्यूं नहीं मिल सकते हैं द्वारपालो रभु अवे विश्राम कर रहे हैं किसी बाते करते हैं द्वार पार सिश्व औरुसस्वर कभी विशाय नहीं करते ज़र शॉम क्तर बहुत हैं तो अमें जाने दो ₹- विजट्र प्राणे हैं आप एक बार आप से कहा दिया कि आप अभी उनसे लहें मिल सकते हैं तो आप लगतों नहीं चाहते हैं यह द्वारपालो हम तुमसे विंती करते हैं कि हमें अपने लक्षमी नायन के दर्शन के लिए पीतर जाने दो हम बहुत दूर से उनके दर्शन को आये हैं एक बार कह दिया कि अभी आप उनके पास नहीं जा सकते तो फिर हट क्यों कर रहे हैं फिर द्वारपालो पसका अच्छा नहीं होता शाहें वो पस कितना भी उचा हो तुम तो एक द्वारपाल का छोटा सा पत पाकर इतना अने लगे तुमने अपने अभीमान में आकर हमारी राहा रोकी हमें अपने प्रबू से मिले नहीं दिया तुम्हें इसका डंड मिलेगा हम तुम्हें शाप देते हैं जाओ तुम दोनों राक्षु सुन जाओ है रिशिगण विश्नु लोग में आपका स्वागत है प्रभू इन रिश्यू ने हमें श्राप दे दिया हम तो केवल अपने कर्टव्य का पालन कर रहे थी प्रभू कर्तव्य पालन का अर्थ ये तो नहीं कि आप मेरे और मेरे भक्तों के बीच दीवार बन जाएं आप दोनों से घोर अपराद हुआ है और इस अपराद का दंड तो मिलना ही था है जै ये विजै जिस प्रकार व्रिक्ष और उसकी जड़ का नाता कोई नहीं तोड़ सकता उसी प्रकार मेरे और मेरे दर्शनाभिलाशी के बीच कोई नहीं आ सकता मेरे दर्शनार्थी मेरी संपत्ती है जै और सवया मैं उनकी संपत्ती हूँ हम दोनों का एक दूजे पर समान अधिकार है जब भी कोई इश्वर और भक्त के बीच आने का प्रयास करेगा किसी न किसी रूप में अवश्य दंड पाएगा है रे शिगन आपको विश्णो लोक में जो कश्ट हुआ उसके लिए मैं स्वयम आपसे ख्षमा मानता हूँ हम दन्यों गए प्रभू आपके दशन होए हमारा जीवन सफल हो गया हमारे जीवन का तो एक युद्धिश है आपकी आराधना और उपासना आपको देखा तो हमारी नेजों की त्रिक्ति हो गई प्रभू इनसे कहिए कि मैं क्षमा कर दें पर सरवेश्वर हमें इनके शाप से मुक्ति दिलाईए नहीं विजय यह नहीं हो सकता रिशी का शाप धनुष से निकला हुआ बान होता है उसे न रोका जा सकता है और नहीं वो लौट सकता है है रिशीगर मैं आपसे यह तो नहीं कह सकता कि आप इन दोनों को अपने श्राप से मुक्त कर दीजिए इन मूर्खों से जो भूल हुई है उसके लिए वो दंड के पात्र तो है पर इन्हें यह तो बताईए कि इन्हें यह दंड कब तक भोगना होगा क्या आपके शाप से मुक्ती पाने का कोई मार्ग नहीं है हां है ए सरविश्वर हमारे شाप से मुक्ठी पाने का एक ही मार गय आपके द्वारपाल जय और विजय को हमारे शाप के कारण थीन बार प्राक्षे शोनी में जनम लेना होगा और तीनो बार अपने वैर करना होगा और तीनों जन्मों में आपके हाथों मित्यू प्राप्त करनी होगी पहले जनम में जय और विजय हिरन्य अक्षे और हिरन्य कसी पू बनकर जन्मेंगे और आपके हाथों मर जाएंगे जय और विजय कुमबक्रन और रावन के रूप में आएंगे और आपके राम आफ्ता अज्वारा मित्यू लोग में बेज़े जाएंगे तीसे जन्द में यह दोनों कंसा शिशपाल बन कराएंगे और श्री किष्ण क्या तो मरेंगे बस इसके प्राइफिलिन की मुक्ति हो जाएगी एसर विश्वर ही जय हो यह जय हो है यह जुद्री लोगिनाथ आपको कोटी-कोटी भर नाव करें रिशिग आपका श्राप हमारे सिर्माथे पर कि हमाफा श्राप सिर्जुका कर स्विकार करते हैं और मुक्तिमार्ग की होज में निकलते हैं मैं मां हूं धर्दी मां संकादिक रिशियों के शाप ने जय और विजय को विष्णु लोग छोड़ने पर प्रिवश कर दिया उन्हें ये शाप केवल इसलिए मिला कि उन्हें अपने पत पर अभिमान हो गया था वे समझने लगे थे किश्व विश्णु के द्वारपाल जैसा पत पाकर वे अब रिशियों और देवताओं से भी अधिक महान हो गया है अपने पत पर अभिमान करना और पत का अनुचित पयोग करना हर यूग में दंड के योग के अपराद रहेगा सनकादिक विशियों का शाव पहली बार उस समय रंग लाया जब जै ने कश्य विशी की पत्मी दिते के गर्व से असुराज फिरने आक्ष और विजई ने उसके अनुच फिरने पक्षितों के रूप में जन लिया ये दोनों भाई बहुत बल्वान बहुत शक्तिशाले बहुत घमंडी बहुत प्रोधी और कूर थे पर एक दूसरे पर निच्छावर थे तालदान प्राव टोसी नियो यह जञा यह जख प्रेने जिए जगा यह जगा यह जगा यह जगा बहे जगा यह जगा का जगा यह जगा यह कियो, यह वा झाट गॉजा झाट… कियो, यह गुजा झाल झाला हुग। कर दो कर दो कर दो कर दो कि मेरा ब्राता कितना बल्वान है मुझे तुम पे गर्व है हिरंडे का शबू तुम केवल मेरे ब्राता ही नहीं मेरा दाइना हाथ भी हो कर दो कि मैं जो भी हूँ आप भी के कारण हूँ मिर मन में आपके लिए आदर ही आदर स्ने इसनी है प्राता श्रीफ हम दोनों मिलकर तीनों लोकों को जीत सकते हैं तुम कहते हो तो मैं तुम्हें तीनों लोक जीत कर दिखा दूहीं रणने का शबूव मैं मां हूँ धर्ती मां हिरन्याक्ष ने तीनों लोक जीतने के धोन में संसार में आदंक का ऐसा ववंदर उठाया कि मानवता करह उठी वो बहुत अत्याचारी और निर्दई राजा सित्थ हुआ उसके युग में विनाश और आदंक ने ऐसा नंगा नाच नाचा कि संस्कृति और संभेता ने लजाकर आखे जुका ली उसने जीवन की हर मधुरता को हर सुन्दरता को ऐसे निर्दैता से कुछला कि मैं खबरा गए चारों और आग ही आग रक्त ही रक्त दिखाई दे रहा था वो निर्दै मेरी और बढ़ा मेरे तो प्राण सूख गए शायद हर सत्ता के लोभी की भादे वो सबसे पहले मुझे प्राप्त करना चाहता था मैं उसके भैसे भागी पर उसने मुझे पकड़ लिया उसने मेरा अभ़रण किया मुझे मेरी इच्छा के विरुद्ध पाताल में ले गया कोई रह न देखकर मुझे दुख्यारी ने अपने स्वामी अपने नाथ शेविश्णू के स्तति की उन्हें रोकर पुकारा और विश्णु तो हर दुख्यारे मन की करुण पुकार सुनते हैं मेरी पुकार सुनी वे समझ गए कि अदे मुझे कुछ हो गया तो मानव बेघर हो जाएगा मानवता का मंदिर गिर जाएगा सो हो आए वहां भी आए जहां केवल कीचर था गंदगी थी ऐसी जगह पर आने और मुझे बचाने के लिए उन्होंने वारा जैसा रूप लेना भी सुईकार कर लिया ये उनका तीसरा अवतार था जिसे इतिहास वारा अवतार के नाम से जानता है वे आए और उन्होंने मुझ अबला को असोर राज हिरन्याक्ष के पंजे से छोड़ा लिया और मानवता को बचाने मानव का कल्यान करने के लिए हिरन्याक्ष का वद भी कर दिया परन्तो हिरन्याक्ष का वद भी आतंक का अंत नहीं सित हुआ इस कहानी को तो आगे बढ़ना ही था उसने संसार से विश्णु का नाम मिटा देने का प्रण कर लिया ऐस आगे आगे खागे के विश्णू कर विश्चिन कर देटा इंदूsky शाहरा कि आगे प्राप विश्णु झाल झाल इस शेशनाक शेया पर विश्राम करते विश्णू स्वाम को जीवन और मृत्य का स्वामी समझने वाले विश्णू साफधान साफधान हो जाओ तुम्हें मेरे ब्राता श्री रिणाक्ष के रख्ट की एक एक बूंद का मुल्ने चुकाना होगा तुमने जो घाओ उनके शरीर पर लगाई थे उसने उनके शरीर को ही नहीं मेरी आत्मा को भी चल्ली चल्ली कर दिया है जब तक मैं तुमसे प्रतिशोद नहीं लूँगा मैं जैन की श्वास नहीं लूँगा अब मेरे जीवन का एक उद्देश है प्रतिशोद प्रतिशोद के वल प्रतिशोद यदि तुम मैं सहस है तो मेरी चिरोती श्विकार कर लो श्विकार कर लो तुम प्रत्र किससे प्रतिशोद लेने की बात कर रहे हो हिरन कशिपू उसी से उसी विष्णू से जिसने मेरे भाता को निर्दैतों से मार डाला मते तुम्हारा तो केवल भाई था वो मुझसे पूछो जिसके नेनु कीची होती था वो जिसकी कोक से जन्मा था वो जिसका पूत्र था वो क्या तुम्हारा दुख मेरे दुख से भी महन है नहीं पूत्र मेरे दुख का तो अनुमान भी ने लगा जा सकता परन्तु उसने एक ऐसा पाप किया था जो क्षमायों के नहीं था क्या अपराद किया था मेरे भ्रादा ने उसने धर्थी का पहरण किया था एक नारी का पहरण और एक नारी का पहरण अक्षम में अपराद है पुत्र अपरण कोई अपराद नहीं माते ही अपरन तो हमारी असुर संस्कृति का एक अंच है जिस संस्कृती का आधार अपहरण हो चिस संस्कृति का अंच अपहरण हुए यह क्या मिला अपैं परतर है उसका विनाश निश्चित के अंपहरण समाज का सबसे बड़ा अपराद है तो पाप है माते, शक्ति है हमारे पास, सहासे हमारे पास, जो वस्तु हमें सुहाती है, हम उसे छील लेते हैं जिनकी भुजाव में शक्ति है, उनका उत्तरदायत्व भी उतना ही होता है पुत्र वे नारी की रक्षा करते हैं, उसका पहरन नहीं नहीं माते, हमारी शक्ति पर कोई भी उत्तरदायत्वांकुष नहीं लगा सकता जो भी हमारी महानता के समक्ष सिर नहीं जुकाएगा, हम उससे कुचल देंगे जो भी हमारी आज्या का पालन नहीं करेगा, उसका भी वही परिणाम होगा जो धर्ति का हुआ तो फिर ये भी जान लो पुत्र, कि जो एस आत्या चार करेगा, उसका परिणाम भी वही होगा जो पुत्र हिरन्याक्ष का हुआ था, तुम विश्नु की शक्ति को नहीं जानते पुत्र और विश्नु मेरी शक्ति को नहीं जानता मते, परंतो जिस दिन, जिस दिन मैं उसे उसकी शेश शैया से नीचे खसीठ लूँगा, उसके सिगासन को दामा डोल करतूँगा, उस अभीमानी से उसकी सारी शक्ति और तेवताओं से उनका प्रताप छीन लूँगा, उस दिन म मते, उस दिन, उस दिन वो मेरी शक्ति जान लेगा, बाली भाती जान लेगा, ऐसा मत कहो, पुत्र, ऐसा मत कहो मते, तुम्हारी सोगंद, मैं श्रिष्टी से विश्णू का नाम मिटा दूँगा, मैं उसके किसी भी नाम लेवा को जीवी तही छोड़ूँगा, सेनपति विड़ाल, आग ग्या सुर्राज, हमारी सेनप को आदेश दो, कि चारो और फैल जाए, जिस जीप पर विश्णू का नाम हो, उसे काड़ दे, जो कान विश्णू का नाम सुनते मिले, उनसे सुनने की शक्ति छील ली जाए, जो अग्या सुर्राज, जो, अश्रिष्टी में यह संदेश सुना दो, कि विश्णू की प्रभुदा का युक समाप्त हो गया, अब एक नए युक, हिरणय कशपू युक का अरंबव रहा है, जो भी अब तक विश्णू का स्मरण करते थे, अब मेरा स्मरण करेंगे, जिस मन में विश्णू का ध्यान होगा, अब उस मन में हिरणय कशपू का भैवास करेंगा, हाँ, आपके आदेश का पालन होगा, असुर्राज, नहीं, नहीं, यह क्या करें, अपत्र, अपना आदेश लोटा लो, रुक जाओ, ये नर्थ ना करो, पत्र, ये नर्थ नहीं, सर्वथा उचित है, देवी, विश्णू के शड्यंत्र का उत्तर है, शड्यंत्र, कि आप क्या कह रहे हैं, गुरु देव, आप भूल गई देवी, कि विश्णू ने दानाव संस्कृति का विनाश करना चाहा था, और अब वो अस्रों को मिटाना चाहता है, इसलिए उसने सबसे पहले आपकी जेश्ट पुत्र, एन न्याक्ष का वत कर डाला, तो आपने उसे जीवित कर दिया होता, आपके पास तो संजीवनी मंत्र था, मैं जीवित कर देता, मैं अवश्य जीवित कर देता आपके पुत्र को, परन्तो उसे विश्णू ने स्वैम मारा था, और जिसे विश्णू स्वैम मार डाले, उसे पुनहर जीवित करना असंभ मुझे खेद है देवी कि मैं आपके पुत्र हिरण याक्ष को पुना जीवित करने में अस्मर्थ रहा कि फेश तुमने जो भी किया उचित किया पर इससे केवल विश्णु को इसमरण करने वालों का ही सर्वनाश होगा कि विश्णु का कुछ नहीं बिगड़ेगा गुरुदेव कि यह तो मेरे अभ्यान का पहला चरण है कि इसके उप्रान तो मैं सीधा विश्णु पर प्रहार करूंगा कि पहों चतुर है विश्णु कि वह शक्ति मखी अ उससे टक्र लेने के लिए तुम्हें अपाश्श्च्टी की आवश्च्टा होगी वो जुआला है कि तुम्हें तुम्हें आनी का रूप लेना होगा वो चंत्रमा की भाती शीतल है। कि तुम्हे सूरी की भाती देहकना सीखना होगा, वो नदी की भाती शान्त है। तुम्हें जुआर की भाती उमर्ना होगा हे गुरुदेव ये कैसी शिक्षा दे रहे हैं आप गुरु तो अपने शिष्षे को कल्यान का मार्ग दर्शाता है आप तो मेरे पुत्र को विनाश का मार्ग दिखा रहे हैं शांत रहो माते शांत ये तो गुरुदेव के महान कथन हैं इसके एक-एक अक्षर के समक्ष मैं अपना सिर जुखाता हूं गुरुदेव मुझे प्रकाश दीजिए मुझे ग्यान दीजिए मेरा पत प्रदर्शन कीजिए मुझे आदेश दीजिए तुम्हें ऐसी शक्ति प्राप्ट करनी होगी शिश जिसे कोई परास्त ना कर सके स्वायम विश्नु भी नहीं मैंने ऐसी शक्ति प्राप्ट कर ली थी परंतो विश्नु ने चल से उसकी महता घटा दी उसने देवताओं को अमरत पिला कर अमर बना दिया अब मेरी शक्ति से भी महान शक्ति तुम्हें प्राप्त करनी होगी उस उस शक्ति को प्राप्त करने के लिए मुझे क्या करना होगा गुर्धेव तुम्हें तप करना होगा शिश घोर तप, अपूर तप, अपार तप, ऐसा तप जिसका संसार में उधारण ना मिले विश्णू का तप नहीं क्योंकि वो द्रेवताओं का पक्षपाती है वो तुम्हें कुछ नहीं देगा शिव का भी नहीं क्योंकि वो मैं पहले कर चुका हूँ तुम्हें ब्रह्मा की तपस्या करनी होगी वही केवल तुम्हारी तपस्या के भुलावे में आ सकते हैं और पिर तुम उनसे वो वर्दान मांगना जो मैं तुम्हें बताऊंगा गुरुदेव की जैहो गुरुदेव मैं आज ही तपस्या के उद्देश से असुर लोग छोड़ दूँगा मुझे आग्या दीजे गुरुदेव प्रणाम मते मारा निकाया दूँगा आए आप मारा निकाया दूँगा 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 इस समय मैं छो मांगती प्रतिक्षा कर रही थी स्वामी मुझे आपको एक शुब समाचार देना था समाचार तो मुझे भी देना था पर मुझे भै है कि यह समाचार आपके लिए शुब नहीं होगा मारत क्या समाचार लाए हैं आप कुछ शुब समाचार आप आप नियुक्ति पिता बनने वाले हैं महां है आप प्रसन नहीं होएं कौन वेक्ति पिता बनने का समाचार सुनकर प्रसन नहीं होगा माराणी कि परशुप समाचार यह है कि मैं अपने पुत्र के जन्म तक यह रुक नहीं सकता यह कि यह आप कहीं जा रहे हैं हाँ प्रिये मैं जा रहा हूं कि विष्ण से प्रतिशोद लेने की शक्ति को राप्त करने हुआ कि अपस्या पर जाने से पहले मैं तुम से पिदा लेने आया था मुझे तनिक बिग्यान नहीं कि तब सपल होने में मुझे कितना समय लग जाए वामी आप मुझे इस अवस्ता में छोड़कर जले जाएंगे कि विवस्ता है प्री है कि विवस्ता है मैंने प्रण ले लिया है और मेरी रक्षा कौन करेगा आप मुझे इसके आश्री छोड़े जा रहे हैं जब तक आप नहीं आएंगे अब तक मैं क्या करूंगी कि आपकी रक्षा में कोई कमी नहीं रहेंगी महारानी कि देनापदी विडाल कि अग्या सुराज मैं गुरुदेव के अदेशा अनुसार तब करने के उद्देश से असुर लोग छोड़ कर जा रहा हूं कि महारानी कायोदी की रक्षा का उत्तरदायत मैं तुमें क्योंकि असुर लोग में मेरे उपरांत सबसे बल्वान और शक्तिशाली तुम हो विडाल कि मेरे लौट कराने तक तुम इनकी रक्षा करने है कि यदि तुमने कोई चूप की तो मेरे दंद से बच्च नहीं पाऊगे यदि मैं महरानी क्यादू की रक्षा में सफन रहा सुराज तो आप मुझे दंद देने के लिए जिवित ही नहीं पाएंगे जब तक मेरे शरीर में एक भी सास और रक्षा की एक भी भून छेश है मैं महरानी क्यादू की रच्चा का वचन देता हूँ मिडाल मुझे तुमसे यही आशाद हमारे दूसरे आदेश का क्या हुआ सैनिक चारों और फैला दिये गए हैं विश्णु के विरुद्ध अभियान आरंभ हो चुका है आपकी जय हो असुर राज अब मुझे निश्चिंथों का जिदा कर प्रिये हैं कि जब मैं लौट कराऊंगा तो मेरे पास इतनी शक्ति होगी कि कोई मेरे परिवार की और आंख उठा कर देखने का सहस्थ भी नहीं करेगा कि मुझे विदा कराऊं कर देखने कर देखने कर देखने की कि यह विदार में लुट ऑर राज पास अंप कर दोड़ा है प्रेश्ट करें जा रहे हों मंदिर में क्यों जा रहा हूं मंदिर में अपने विश्ण भगवान की पूजा करने जो मैं नितिदिन करता हूं कल भी की थी आज भी करूंगा कल की थी आज नहीं करोगे कल तुमारे लिए विश्ण की पूजा का अंतिम दिन था क्यों ये कैसी अनोखी बात कर रहे हो तुम मैं ठीक क्या रहा हूं असुर राज हिरेनक केशपु का आदेश है कि कोई विश्ण भगवान का नाम नहीं लेग कोई उसकी पूजा नहीं करेगा को उसका स्वरम भी नहीं करेगा मैं तो लूँगा उनका नाम वही मेरे इश्वर हैं कि थेरो तुम अंदर नहीं जा सकते हे सेना पती देखिए आपका सैनिक कैसी विचितर बात कह रहा है यह कह रहा है कि मैं अपने विश्णू के मंदिर में प्रवेश्णा करूं आप इसे समझाईए कि विश्णू का नाम तो मेरे रोम रोम में बसा हुआ है अच्छा तो तुम्हारे रोम रोम में बसा हुआ है विश्णू का नाम अब मैं निकालता हूं तुम्हारे रोम रोम से विश्णू का नाम यह विश्णू हे सरवेश्वर क्या बात है प्रिये कोई इतना निर्दई कैसे हो सकता है एक व्रिद्य असहाय मनुष्य पर इतना अत्याचार कमलनेयन हिरण्य कशिपू आप पर क्रोधित है पर क्रोध उतार रहा है निर्दोश मानों पर आपकी क्रोधाकनी कब भड़केगी आप किस बात के प्रतिक्षा कर रहे हैं समय की महादेवी समय की किस समय की उस समय की जब हिरण्य कशिपू की गागर भर जाए समय कागर मैं आपकी बाते समझने में असमर्थ हूं जग्दिश्वर महादेवी अभी तो हिरण्य कशिपू के पाप की गागर में दुशकर्म की पहली बून्द गिरी है इसके भर जाने की प्रतिक्षा तो करनी होगी ना उस समय की प्रतिक्षा कर रहा हूं मैं पर वो ये जानते हुए कि हिरण्य आक्षा प्राधी था आपसे शत्रुदा पर कमर कस रहा है आँ महादेवी हर एक को मरने के लिए कोई न कोई बहाना तो डूड़ना ही पड़ता है घरण्य कशिपूने मेरी शत्रुदा को बहाना बना लिया है हे देवगाण हिरण कशपु ने श्री विष्णु के विरुद अभियान आरम कर दिया है हमें चुप नहीं बैठना चाहिए परन्तु देवेंद्र हिरण कशपु भला हमारे भगवान विष्णु का क्या बिगाड सकता है राई कभी परवत के सामने टिक नहीं सकती देवराज पर यदि हमारे होते श्री विष्णु को हिरण कशपु को डंड देने का कस्वयम उठाना पड़े तो हमारे लिए इससे बड़ी लज्जा की बात और क्या हो सकती है सागर मंतन के समय उन्होंने हमारी जो सहायता की वो हमारे लिए एक रिण के समान है ये तो सत्ते हैं देवराज यदि उन्होंने सहायता न की होती तो हम्रित के प्राप्तिया संभव हो जाती पर देवराज अब हम करेंगे क्या? हम इरणने कशिपु की तपस्या भंग कर देंगे तपस्या भंग? सोच लिजी देवराज हमने पहले भी एक बार देथे गुरु शुक्राचारे की तपस्या भंग करनी चाहिए थी परन्त उल्टे हमें हानी पहुंची थी उनकी बात और थी और हिरन कशिपुत असुर है इस बार हम कोई भूल नहीं करेंगे और श्री विश्णु का रिंट चुकाने का यही अफसर है अम ब्रह्मदेवाय नमा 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 ऌुब रम्रीव एी नमू ओलव आ रखले नमू झाल झाल